गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम करेंगे remaining question of chapter third exercise 3.3 जिसका इलेवेंथ क्वेश्चन क्या है? एक मैट्रिक्स दे रखी है और कहते हैं such that A square is equal to I I क्या होता है हमारे पास? आइडेंटिटी मैट्रिक्स फिर हमें क्या प्रूव करके दिखाना है? Alpha square plus beta gamma is equal to one अब गिवन क्या है? ए स्क्वेयर ए स्क्वेयर का मतलब ए और ए की प्रोडक्ट वो किसके बराबर है? Identity matrix one zero zero one करो प्रोडक्ट अल्फ़ा की अल्फ़ा से अल्फ़ा स्क्वेयर यहाँ हो जाएगा बीटा गामा यहाँ हो जाएगा अल्फ़ा बीटा और यहाँ हो जाएगा minus alpha beta. Gamma alpha minus gamma alpha alpha beta minus minus plus alpha square. किसके बराबर गिवन है? आइडेंटिटी मैट्रिक्स। ये टू क्रॉस टू की है तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी किसकी होगी? टू क्रॉस टू की। सिंप्लीफाई किया तो इधर क्या आ गया? Alpha square plus gamma beta is equal into zero zero gamma beta plus alpha square is equal to one zero zero one. अब मैट्रिक्स इक्वल है तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट भी क्या होंगे? इक्वल। तो हमारे पास सिंपली क्या आ गया? Alpha square plus beta gamma is equal to one. Twelfth question है जिसका फ़र्स्ट पार्ट क्या दे रखा है? मैट्रिक्स ए दे रखी है और हमें क्या फाइंड करना है? A square minus five A minus fourteen I. I जितने ऑर्डर की ए मैट्रिक्स है उतने ऑर्डर का क्या लेना पड़ेगा हमारे पास? यूनिटरी मैट्रिक्स। अब आई कितना है? वन ज़ीरो ज़ीरो वन, क्योंकि ये टू क्रॉस टू का है तो आई भी कितना होगा? टू क्रॉस टू का। ए स्क्वेयर ए स्क्वेयर का मतलब ए और ए की प्रोडक्ट भाई थ्री की थ्री के साथ करेंगे, प्लस क्या होगा? माइनस माइनस प्लस फाइव की किसके साथ? फोर के साथ। थ्री की माइनस फाइव के साथ और माइनस फाइव की टू के साथ। ऐसे ही माइनस फोर की थ्री के साथ, टू की माइनस फोर के साथ, माइनस फोर की फाइव के साथ और टू की टू के साथ। सिंप्लीफाई करोगे तो ये आ गया हमारे पास ए स्क्वायर मैट्रिक्स, फिर आ गया फाइव ए। तो फाइव ए का मतलब क्या है? ए मैट्रिक्स को पाँच से गुणा कर दो उसके हर एक एलिमेंट को। फोर्टीन आई, तो भाई यूनिटरी मैट्रिक्स को किससे करना पड़ेगा हमें? फोर्टीन से। ये सारी की सारी वैल्यू हम कहाँ पुट कर देंगे? फ़र्स्ट इक्वेशन में, और आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा? ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। इसको हम क्या लिख सकते हैं? नल मैट्रिक्स भी। नल मैट्रिक्स में जो ओ होता है वो एक बोल्ड लेटर में होता है, मतलब उसको डार्क कर दिया जाता है। नेक्स्ट दे रखा है, इसी का सेकंड पार्ट है, ए मैट्रिक्स दे रखी है और हमें क्या शो करके दिखाना है? A square minus five A plus seven I is equal to zero. इसी रिजल्ट का यूज़ करके मुझे क्या निकालना है? ए फोर। तो सबसे पहले मैंने यहाँ से ए स्क्वायर की वैल्यू निकाल ली। भाई ये वहाँ जीरो जाए के पास जाएगा तो प्लस का, और माइनस का है तो प्लस है तो माइनस, और माइनस का है तो प्लस का। अब दोनों साइड पोस्ट मल्टीप्लाई मतलब बाद में किससे मल्टीप्लाई कर दिया? ए से। तो ये एक पावर, ये दो, दो और एक तीन, यहाँ करेंगे ए स्क्वायर, यहाँ कितना हो जाएगा? सेवन आई ए, तो ये क्या बन जाएगा? सेवन ए।
ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी है? Five A minus seven I. दोबारा से पुट कर दिया, सिंप्लीफाई किया तो ये क्या आ गया? ए थ्री। अब चाहिए क्या? ए फोर। दोबारा से एक पोस्ट मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी किससे? ए से कर दो। यहाँ ए स्क्वायर, ए स्क्वायर की वैल्यू कहाँ है हमारे पास? Five A minus seven I. दोबारा से पुट कर दिया, सिंप्लीफाई किया तो कितना आ जाएगा? Ninety A minus one twenty six I minus का थर्टी फाइव ए। सिंप्लीफाई किया तो ए फोर की वैल्यू कितनी आ गई? Fifty four A minus one twenty six I. A की वैल्यू कितनी है हमारे पास given? Three minus one, one और two. One twenty six I, I का मतलब one zero zero one. Simplify करोगे तो ए फोर आ गया हमारे पास ये। आप इसमें शो करके दिखा देना, ये जो चीज़ इसने दे रखी है A square minus five A plus seven I, इसमें A square minus five A plus seven I जो प्रीवियस क्वेश्चन किया था उसी तरीके से करना है, इसे आपने करना है खुद से। ए फोर की वैल्यू मैंने निकाल दी है, शो करना है, शो रिमेनिंग है इसमें क्या? A square minus five A plus seven I equal to null matrix, ये करना है, do it. Thirteen का फर्स्ट पार्ट दे रखा है, कहता है के की वैल्यू निकालनी है, क्या दे रखा है? A square is equal to eight A plus K I. भाई ए स्क्वायर है, निकालना यही है। अब ए स्क्वायर क्या होगा? ए की ए के साथ product one minus one zero seven, one minus one zero seven. Simplify किया, ए की निकालते कैसे हैं? फर्स्ट रो की फर्स्ट कॉलम के साथ, फर्स्ट रो की सेकंड कॉलम के साथ, सेकंड रो की फर्स्ट के साथ, सेकंड रो की सेकंड कॉलम के साथ। एट ए, एट ए का मतलब ये के आई, के से कर दो, सारी वैल्यू हम कहाँ पुट कर देंगे? यहाँ पर। यहाँ से सिंप्लीफाइड करोगे भाई, एट ए को कहाँ ले जाएंगे हम? यहाँ पर, is equal to K zero zero K, value equate हो जाएंगे कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट। सेकेंड पार्ट दे रखा है इसका, ए दे रखा है, के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, K A square is equal to five A minus I two. भाई आई टू बोल दे, आई बोल दे, जितने ऑर्डर की मैट्रिक्स ए होती है उतने ही ऑर्डर की क्या लेनी पड़ती है हमें? आइडेंटिटी मैट्रिक्स। ये इसने ले ली वन जीरो जीरो वन, ये क्या हो जाएगी? आइडेंटिटी मैट्रिक्स। अब ए स्क्वायर आपको पता है कैसे निकालते हैं, ए दे रखा है, आई टू की वैल्यू मैंने निकाल दी। सिंपली क्या करना है, के की वैल्यू जो प्रीवियस क्वेश्चन किया है, फिर भी डाउट लगे तो मुझे मैसेज कर देना। फोर्टीन्थ है, वेरीफाई करके दिखाना है कि इक्वेशन ये है वो किसके बराबर होगी, नल मैट्रिक्स के। नल मैट्रिक्स भाई ए क्यूब दे रखा है तो ए स्क्वायर कैसे निकलता है, ए और ए की मल्टीप्लाई आ गया यहाँ तक।
फिर ए क्यूब निकालना है, ए क्यूब कैसे निकलेगा? ए इंटू ए स्क्वेयर कर दिया, प्री मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ से ए क्यूब आ गया। ए स्क्वेयर पीछे निकालना है, सबको क्या करना है हमने? सिंप्लीफाइड। सेकेंड पार्ट में भी क्या कहता है, शो करके दिखाओ A square minus four A minus five I is equal to null matrix. भाई ए स्क्वेयर कैसे निकलेगा? ए और ए की प्रोडक्ट, ए स्क्वेयर की वैल्यू पुट करनी है ए की और आई की, वो किसके बराबर आ जाएगा? ज़ीरो ज़ीरो। जितने ऑर्डर की मैट्रिक्स ए होती है उतने ऑर्डर की नल मैट्रिक्स आती है और उतने ऑर्डर की क्या लेते हैं हम? आइडेंटिटी मैट्रिक्स। थर्ड पार्ट कहता है इसका फोर्टीन्थ का, जिसमें क्या निकालना है हमें? एक्स मैट्रिक्स निकालनी है। एक्स मैट्रिक्स निकालनी है तो हम इन सभी मैट्रिक्स को कहाँ ले जाएंगे? जीरो की तरफ, तो क्या आ जाएगा? एक्स। तो एक्स को निकालने के लिए सबसे पहले मैं किस टर्म को सॉल्व करूंगी? A square minus five A plus four I. तो ए स्क्वायर कैसे निकलता है? ए और ए की प्रोडक्ट करके दिखा दी मैंने। फाइव ए, भाई ए को फाइव से कर दो, फोर आई आइडेंटिटी मैट्रिक्स को किससे कर दो? फोर से। सिंप्लीफाई करोगे ये क्या आ जाएगा? A square minus five A plus four I. अब एक्स मैट्रिक्स निकालनी है, एक्स मैट्रिक्स क्या कहता है? नल मैट्रिक्स में से ये सारी क्या कर दो? Minus. A three cross three का तो नल भी कितने की आएगी? थ्री क्रॉस थ्री की, और इसको क्या कर दिया? माइनस, तो क्या आ जाएगा हमारे पास? एक्स की। नेक्स्ट है फिफ्टींथ क्वेश्चन। फिफ्टींथ क्वेश्चन में क्या कहते हैं? शो करके दिखाओ F of A equal to zero. F of A का मतलब जो भी एक्स मैट्रिक्स है, एफ ऑफ एक्स है, उसमें एक्स को किससे रिप्लेस कर दो? ए से। तो ए से रिप्लेस करोगे ये एफ ऑफ ए बन गया, ये क्या बन जाएगा? A square minus two A minus A three I. तो ये अभी मैंने पीछे आपको सॉल्व करके दिखाया कैसे सॉल्व करते हैं। A square minus two A minus three I ले लिया, ए स्क्वायर ए और की ए की प्रोडक्ट, फिर ए स्क्वायर की ए की और आइडेंटिटी मैट्रिक्स की वैल्यू पुट कर दी, तो ये किसके बराबर आ गया? जीरो के। क्या आ गया? F of X, F of A equal to zero. और एफ ऑफ ए किसके बराबर था? A square minus two I two A minus three I. Simply show करना है। सिक्सटीन क्वेश्चन में भी सेम है, एफ ऑफ ए निकालना है तो एक्स को किससे रिप्लेस कर देंगे? ए से। A square minus five A plus कितना आ जाएगा? सिक्स आई। आई की वैल्यू कितनी होती है? One zero zero one, zero zero one, क्योंकि ए कितने ऑर्डर का है? थ्री क्रॉस है थ्री का। ए स्क्वायर पता है तुम्हें कैसे निकालना है, ए की वैल्यू हमें पता है और आइडेंटिटी मैंने बता दी। सिंप्लीफाइड करोगे तो क्या आ जाएगा? F of A, F of A भी बोल सकते हो और क्या भी बोल सकते हो, एफ ऑफ एक्स। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, जिसमें क्या दे रखा है? ए दे रखा है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स दे रखी है, हमें क्या फाइंड आउट करना है? एक्स और वाई। भाई क्या दे रखा है result? A square plus is equal to X A plus Y I. तो A into A, A square X A, तो ए के हर एक एलिमेंट को किससे मल्टीप्लाई? एक्स से, plus Y one zero zero one. Simply add, दोनों मैट्रिक्स इक्वल दे रखी है तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट भी क्या होंगे? इक्वल। यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं? एक्स की और वाई की वैल्यू।
एटीन क्वेश्चन क्या दे रखा है? F of x is equal to ये दे रखा है। शो करके दिखाना है f of x plus y किसके बराबर होता है? F of x into f of y. अब एफ़ ऑफ़ एक्स का मतलब तो यही है। एफ़ ऑफ़ वाई का मतलब क्या है? एक्स को किससे रिप्लेस कर दिया? वाई से। F of x into f of y क्या ले ली हमने? इसकी राइट हैंड। अब मल्टीप्लाई कर दो। अब फॉर्मूला क्या बनेगा इसमें? दो फॉर्मूले बनेंगे, कोस ए कॉस बी किसके, cos A cos B minus sine A sine B किसके बराबर होता है? Cos A plus B. Sine A cos A plus cos A sine B किसके बराबर होता है? साइन ए प्लस बी। ये दो फॉर्मूले इसके अंदर बनेंगे। और f of x plus y का मतलब क्या है? जो गिवन इक्वेशन है, एक्स किससे रिप्लेस हो जाएगा? एक्स प्लस वाई से। नाइनटीन्थ क्वेश्चन दे रखा है, इसको हम किससे करना है हमें? पीएमआई से, प्रिंसिपल ऑफ़ मैथमेटिकल इंडक्शन। अब ए मैट्रिक्स इतना दे रखा है, P of n is equal to this. अब इसमें क्या करना है? सबसे पहले लास्ट में एन की जगह एक बार क्या पुट कर दोगे? वन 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 वन, तो क्या बन जाएगी ये? तो पी ऑफ़ वन के लिए क्या हो जाएगी? ट्रू। पी ऑफ़ के के लिए हम इसको क्या मान लेंगे? ये ट्रू है भाई, एन की जगह किससे रिप्लेस हो जाएगी? के से। फिर हमें क्या शो करके दिखाना है? P of k plus one भी क्या होगा? ट्रू। तो एन की जगह क्या रिप्लेस हो जाएगा? के प्लस वन सारी जगह। अब इसकी राइट लेफ़्ट हैंड साइड क्या है? A raise to power k plus one. इसको कैसे लिख सकते हैं? बेस सेम पावर ऐड होती है। ए की पावर के इंटू ए, ए की पावर के की वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन यूज कर ली, ए की वैल्यू हमारे पास ये है, सिंपली प्रोडक्ट कर दी दोनों की। इसमें फॉर्मूला बनेगा हमारे पास sine cos A cos B minus sine A sine B और sine A cos B plus cos A sine B, ये दो फॉर्मूले बनेंगे इसमें। सिंपली पीएमआई करना ज़्यादा इतना हार्ड नहीं है हमारे पास ये चीज़, ना इससे बॉदरेशन लेना, ठीक है। सिमिलरली एक क्वेश्चन और दे रखा है ट्वेंटी का, ये भी पीएमआई से है। एक बार एन की जगह क्या पुट करेंगे? वन, फिर के और फिर के प्लस वन के लिए शो करके दिखाएँगे। देख लो, समझ में आ जाएगा, कुछ भी दिक्कत लगे तो बता देना। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू ये स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है, मैंने इसको डायरेक्ट कर रखा है, स्टेटमेंट नहीं लिखी, मैं आपको स्टेटमेंट भेज दूंगी, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। ये एक्सरसाइज आपकी कंप्लीट हो गई है, कोई डाउट लगे पूछ लेना।